नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे UP Fatafat की। Bareilly के प्रभारी मंत्री और प्रदेश के ऊर्जा मंत्री श्रीकांत शर्मा ने Bareilly पहुंचकर सर्किट हाउस में पार्टी नेताओं से मुलाकात की। इसके बाद विकास भवन जाकर सभागार में सभी विभागों के अफसरों की मौजूदगी में सत्तावन करोड़ की जिला योजना के लिए मंजूरी दी। फिरोजाबाद पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी, जहां सुबह अपहृत हुए प्रधान उम्मीदवार को पुलिस ने आठ घंटे में agra के खंदौली से सकुशल बरामद कर लिया। साथ ही मौके से दो अपहरणकर्ताओं को भी गिरफ्तार कर लिया, जबकि एक बदमाश फरार होने में सफल रहा है। बदमाशों ने दस लाख रुपए की फिरौती के लिए युवक का अपहरण किया था। ललितपुर कोतवाली अंतर्गत राजघाट चौकी क्षेत्र में उस समय हड़कंप मच गया जब भरतपुरा बस स्टैंड के पास एक दुकान में अज्ञात कारणों के चलते भीषण आग लग गई। देखते ही देखते आग ने दुकान में रखे सारे सामान को अपने कब्जे में ले लिया और दुकान में रखे दो सिलेंडर में एक सिलेंडर में आग लगने से वो फट गया। गनीमत रही कि किसी को जान का खतरा नहीं हुआ। जैसे ही राजघाट चौकी इंचार्ज वहां पहुंचे, इसके बाद सूचना फायर ब्रिगेड को दी गई। फायर ब्रिगेड मौके पर पहुंची और कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। यूपी के बलिया में बाइक सवार बदमाशों ने शराब की दुकान के सेल्समैन को गोली मार दी। दुकान खुलवाकर जबरदस्ती शराब की मांग कर रहे थे बदमाश। मना करने पर सेल्समैन पवन को गोली मार दी। kanpur में हाई टेंशन लाइन की चपेट में आने से किसान की दर्दनाक मौत हो गई। विद्युत विभाग की लापरवाही से बड़ा हादसा हो गया। ग्यारह हजार वोल्टेज लाइन का तार महीनों से लटक रहा था। शिकायत करने के बावजूद भी बिजली विभाग का कोई भी कर्मचारी मौके पर नहीं पहुंचा। ललितपुर में शहर के बीच स्थित सुबेरा तालाब में दिव्यांग महिला का शव मिलने से सनसनी फैल गई। तालाब पर मॉर्निंग वॉक के लिए घूमने आए लोगों को शव पड़ा हुआ दिखा, जिसके बाद सूचना पुलिस को दी गई। पुलिस मौके पर पहुंची, शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। बुलंदशहर में करप्शन के आरोप में जहांगीराबाद कोतवाल सस्पेंड किए गए हैं। कोतवाली में यहां पर वसूली का धंधा चला रखा था। एसएसपी द्वारा भेजे गए बुजुर्ग फरियादी से कोतवाल ने गाड़ी में तेल डलवाने के लिए रुपए वसूले थे। गौकशी के आरोप में पकड़े गए बेगुनाह को भी पंद्रह हजार रुपए लेकर छोड़ने का कोतवाल पर आरोप है। कौशाम्बी जिला न्यायालय में पत्नी और तीन बेटियों की हत्या के मामले में आरोपी को दोषी पाए जाने पर आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई है। आरोपी ने अपनी तीन मासूम बेटियों सहित पत्नी को जिंदा जलाकर मार डाला था। इस मामले में सुनवाई करते हुए कोर्ट ने आरोपी को आजीवन कारावास की सजा सुनाई। इसके साथ ही पत्नी और बेटियों की हत्या में दोषी पर दो लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया है। फर्रुखाबाद में माघ पूर्णिमा पर श्रद्धालुओं का गंगा घाट पर तांता लगा रहा। श्रद्धालु रात भर से ही माघ मेले में पहुंचे और वहां पर लाखों की तादाद में श्रद्धालुओं ने आस्था की डुबकी लगाई। मुरादाबाद में ट्रैफिक पुलिस में तैनात जवान ने खुदकुशी कर ली। अवैध तमंचे से खुद को गोली मारकर आत्महत्या की। मुरादाबाद स्थित अपने घर में ये सुसाइड किया। पुलिस मामले की जांच में जुटी हुई है। मौके पर एसएसपी प्रभाकर चौधरी और एसपी सिटी, एसपी ट्रैफिक समेत फॉरेंसिक टीम भी पहुंची हुई है।
मुजफ्फरनगर में तमंचे से गोली चलाते हुए एक युवक का वीडियो वायरल हुआ। गोली चलने के बाद दूसरे साथी को लग गई, जिससे मौके पर ही उसकी मौत हो गई। दो दिन पहले का यह वीडियो बताया जा रहा है। नई मंडी थाना क्षेत्र के बिलासपुर गांव का ये पूरा मामला। इटावा जनपद में उन्नाव से मध्य प्रदेश के भिंड जिले जा रही बोलेरो गाड़ी की ट्रैक्टर से जोरदार टक्कर हो गई। हादसे में बोलेरो सवार एक युवक की मौके पर ही मौत हो गई। चार लोग गंभीर रूप से घायल बताए जा रहे हैं। ट्रैक्टर चालक ट्रैक्टर छोड़कर मौके से फरार है। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची है। शव को कब्जे में लिया है। सभी घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया। अलीगढ़ के केके अस्पताल में शुक्रवार को डॉक्टर और तीमारदारों के बीच हुई मारपीट के मामले में आरोपी तीमारदारों के विरुद्ध कार्रवाई की मांग को लेकर डॉक्टरों ने किशनपुर रामघाट रोड पर जाम लगा दिया। संभल में सिपाही की संदिग्ध मौत का मामला सामने आया है। चौकी की बैरक में मृत अवस्था में सिपाही का शव मिला। सिपाही की संदिग्ध मौत से पुलिस महकमे में हड़कंप मच गया। सिपाही की शादी दो महीने पहले ही हुई थी। जिले के एसपी सिपाही की मौत की वजह ड्यूटी के दौरान हार्ट अटैक आना बता रहे हैं। फिलहाल पुलिस ने सिपाही का शव पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। मामले की कार्रवाई की जा रही है। वहीं संभल में माघ पूर्णिमा पर राजघाट में उमड़ा श्रद्धालुओं का जन सैलाब। हजारों श्रद्धालुओं ने गंगा में आस्था की डुबकी लगाई। शनिवार सुबह से ही गंगा स्नान के लिए श्रद्धालु यहां पहुंचे थे, जहां श्रद्धालुओं ने गंगा में स्नान करके दान पुण्य किया। गाजीपुर में एसीएस अवनीश अवस्थी पहुंचे कासिमाबाद, जहां एसीएस पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का निरीक्षण करने पहुंचे थे। पैकेज में सात से आठ का एसीएस अवनीश अवस्थी ने स्थलीय निरीक्षण किया। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे की कार्य प्रगति की भी लगातार वो समीक्षा करते हैं। महोबा में शराब के नशे में धुत युवक ने पड़ोसी युवती से मारपीट की। घर के बाहर शराब पीकर उत्पात मचाने से मना करने पर विवाद हुआ। शराबी युवक ने तीनों बहनों के साथ मिलकर युवती को जमकर पीटा। हापुड़ में घूसखोर लेखपालों का बोलबाला है। थाने के अंदर लेखपाल की घूसखोरी का वीडियो वायरल हो रहा है। लेखपाल शकील अहमद ने अपने गुर्गे को बुजुर्ग से पैसे दिलाए हैं। जमानत के नाम पर बुजुर्ग से पैसे लिए थे। थाना धौलाना के अंदर घूसखोर लेखपाल का वीडियो तेजी के साथ वायरल हो रहा है। और UP Fatafat में फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए Newz World India के साथ।